दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक बार फिर से Tech Mitr YouTube चैनल पर। और आज की ये वीडियो आप एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो कि शायद आपको पता ना हो। और ये जो चीज़ है ये काफ़ी सारे बड़े क्रिएटर भी कर रहे हैं और जो छोटे क्रिएटर आ रहे हैं, जो नए नए YouTube चैनल बना रहे हैं, वो भी ये गलती कभी-कभी कर जाते हैं। दोस्तों वो गलती क्या है कि एक ही वीडियो को दो YouTube चैनल पर अपलोड करना। दोस्तों ये चीज़ मैंने पहले काफ़ी एक्सपीरियंस करा है ऐसे वीडियोस वगैरह डाल करके, और कुछ लोग पहले भी इस तरीके की गलती कर चुके हैं, जिसकी वजह से क्या हुआ कि उनका जो चैनल है वो मोनेटाइज नहीं हुआ। अभी की अगर मैं बात करूं तो काफ़ी सारे यूट्यूबर, काफ़ी बड़े यूट्यूबर मैंने देखा है, और काफ़ी जो मतलब अभी स्टार्ट कर रहे हैं वो भी ये गलती करते हैं कि वो एक वीडियो बनाएंगे और अपने दो चैनल के ऊपर उसी एक वीडियो को अपलोड करेंगे। इस पर भी करेंगे, उस पर भी करेंगे, सेम थंबनेल रहेगा, सेम टाइटल और सेम वीडियो। जब मैंने उनका वीडियो देखा तो मुझे लगा कि यार ये तो बड़े-बड़े क्रिएटर हैं, ये इस तरीके से गलती क्यों कर रहे हैं। हो सकता है कि यूट्यूब की पॉलिसी बदल गई हो, हो सकता है कि इनका चैनल जो है वो मोनेटाइज हो जाए, इनको ज़्यादा मालूम होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैंने देखा अभी रिसेंटली एक चैनल आया है जिसके ऊपर जो कि वो भाई क्या कर रहे थे कि मतलब अपनी पुरानी वीडियो को उस चैनल से डिलीट करके नई वीडियो पे अपलोड कर रहे थे। एंड अपलोड करने के बाद जब उनका मोनेटाइजेशन के लिए गया, जब उन्होंने अप्लाई किया अपने चैनल को कि मोनेटाइज हो जाए, और वहाँ पर जब उन्होंने अप्लाई करा, इसके बाद क्या हुआ कि YouTube चैनल जो उनका YouTube चैनल था वो मोनेटाइज नहीं हुआ, यानी कि यूट्यूब ने उनका चैनल मोनेटाइज नहीं किया। अब वो सोचने लगे कि भाई हुआ क्या मेरे साथ, कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं, कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं, कुछ भी नहीं था उनके चैनल पर, उनके वीडियोस पर। सारी की सारी वीडियो उन्होंने एनालाइज़ की। लेकिन इसके बाद उनको यूट्यूब टीम से पता चला कि भाई आपका जो चैनल है एक ही वीडियो को आप इस पर भी अपलोड कर रहे हो और उस पर भी अपलोड कर रहे हो। सो इस तरीके से उन्होंने ये गलती करी, जिसकी वजह से उनके चैनल पर ना तो स्ट्राइक आई कोई, ना ही कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आई, और वहाँ पर उनका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ। सो गाइस इस वीडियो को बनाने का मेरा पर्पस यही है कि जो लोग इस तरीके की गलती कर रहे हैं वो बिल्कुल भी ना करें। हालांकि उनको मालूम नहीं है या फिर उनको मालूम है फिर भी इस तरीके से कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, क्या कुछ कर रहे हैं, लेकिन ये गलती काफ़ी सारे लोग कर रहे हैं। मैंने यूट्यूब पर देखा है, और यूट्यूब पर एक चैनल है जिनको मैं जानता हूँ, टेक्निकल यशवंत करके, यशवंत टेक करके, उनका दो चैनल है और वो एक ही वीडियो को दोनों चैनल पर अपलोड कर रहे हैं। सो, सो भाई उनसे भी मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप इस तरीके की गलती कर रहे हैं तो प्लीज़ आप एक ही चैनल पर एक वीडियो डालो, दूसरे चैनल के लिए दूसरी वीडियो बनाओ, नहीं तो यही हाल होगा कि आपका चैनल जो है मोनेटाइज नहीं होगा, रीयूज़ कंटेंट आ जाएगा और आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज नहीं हो पाएगा। सो यहाँ पर ये चीज़ समझने वाली है कि अगर आप एक ही वीडियो को दो चैनल पर अपलोड करते हो तो खुद से समझो यार, अगर अगर आप एक एक वीडियो बनाते हो और तीन चार चैनल बना लो और उसी में एक ही वीडियो को अपलोड करते रहो तो ऐसे में क्या होगा? ऐसे में यही होगा कि यूट्यूब समझ जाएगा और यूट्यूब काफ़ी स्ट्रिक्ट है, यहाँ पर आपका जो चैनल है वो Monetized नहीं होगा। आप monetization के लिए अप्लाई करोगे फिर भी आपका चैनल जो है वहाँ पे Monetized नहीं होगा। दोस्तों यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि यूट्यूब की तरफ से ना कोई आपको गाइडलाइन स्ट्राइक मिलेगी, ना आपको ना ही आपको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक मिलेगी। इसके बावजूद जब आप अपने चैनल पर मेहनत कर लोगे कुछ दिन, और मेहनत करने के बाद जब आप monetization के लिए अप्लाई करोगे तो वहाँ पर आपका monetization रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सो अगर आप भी ये गलती कर रहे हैं तो प्लीज़ इस गलती को आप मत करें और अपने चैनल पर रेगुलर काम करें ताकि आप अच्छे तरीके से यूट्यूब पर ग्रो हो पाएँ। सो गाइस आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन नॉलेजफुल लगी होगी, अच्छी लगी होगी, तो आप दूसरे लोगों को भी शेयर करिए इस वीडियो को, और ये चीज़ अगर आप कर रहे हो तो ये चीज़ करना बंद करिए। सो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको इस तरीके की नॉलेजफुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी देखने को मिलती रहे। सो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.